दोस्तों interview hone ke kitne दिनों के बाद आपका medical hota hai और कितने दिनों के बाद आपका mofa number आ जाता है और कितने दिनों के बाद आपका visa लग जाता है, इसके बारे में आज हम बताने वाले हैं। सबसे सिंपल सा तरीका बताएंगे। बहुत बार ऐसा होता है, देखा होगा आप लोगों ने, जिस दिन आप लोग interview पास करते हैं सऊदी अरब का, उसके दूसरे दिन या तीसरे दिन लोग medical कराने चले जाते हैं। क्या यह सही है कि mofa number का इंतजार करना चाहिए? मेरे भाई, अगर आपका mofa number नहीं आया है तो अगर आप medical कराते हैं तो हो सकता है कि आगे जा करके आपको प्रॉब्लम हो जाए। प्रॉब्लम किस में होगा मैं आपको बता रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल के तौर पर सोचिए कि अगर आप एक इलेक्ट्रिशियन हैं या प्लम्बर हैं या कोई भी ट्रेड है, ए टू जेड कोई भी ट्रेड है, अगर आप एक इलेक्ट्रिशियन हैं और इलेक्ट्रिशियन का interview दिए हैं और अगर आपका interview होते हुए आप जाते हैं फिर medical कराने के लिए दूसरे दिन या तीसरे दिन, interview hone के जब बाद में जाएंगे आप medical कराने के लिए, तो medical सेंटर वाला वो आपसे ज़रूर पूछेगा कि आप कौन से काम में जा रहे हैं, कौन से देश में जा रहे हैं, ये ए टू जेड पूरा सवाल आपसे करेगा। अगर आप बोलेंगे कि हम इलेक्ट्रिशियन हैं और इलेक्ट्रिशियन में जा रहे हैं सऊदी अरब, वो gamca आपका काट देगा इलेक्ट्रिशियन का, ठीक है, इलेक्ट्रिशियन हो गए। इन केस बाद में कंपनी वाला उधर से ऑफर देता है या लिस्ट बनाकर भेजता है कि जो जितने भी लोग हैं, चाहे इलेक्ट्रिशियन है, प्लम्बर है, वेल्डर है, कारपेंटर है, इंजीनियर है, फोरमैन है, what ever कुछ भी है, आप सारे लोगों का जो visa रहेगा वो लेबर का रहेगा या प्लम्बर का रहेगा। तो क्या करेंगे उस वक्त? उस वक्त आपका medical कराएंगे जो वो फंस जाएगा, फिर आपका दिक्कत हो सकता है, आपका visa भी नहीं लग सकता है, फिर चेंज भी कराना पड़ेगा। समझ रहे मेरे बात को? अब आप सोचते होंगे कि भाई अगर एक इंजीनियर तो लेबर में कैसे जाएगा visa? भाई visa दूसरा चीज़ होता है। अगर आप एक इंजीनियर हैं या फोरमैन हैं या वेल्डर हैं, what ever कुछ भी हैं, तो आपका एग्रीमेंट जो रहेगा वो सेम रहेगा। जो आप काम करते हैं, जो आप interview दिए हैं, वही चीज़ का एग्रीमेंट रहेगा, उतना ही सैलरी रहेगा। लेकिन जो visa रहेगा वो हेल्पर का भी हो सकता है, कारपेंटर का भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है और सेम भी हो सकता है। समझ गए बात को? तो उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। मेरे हिसाब से interview hone के बाद mofa number का भी इंतज़ार आपको करना चाहिए। साथ ही साथ जब तक कंपनी वाला पेपर ना दे ऑफिस वाले को, जब तक कंपनी वाला ना बोले कि जाओ आदमी को, इस आदमी को medical कराओ, जब ये बोलेगा कि इस आदमी को medical कराओ तो वो खुद बता देगा कि सेम ट्रेड का medical कराना चाहिए या designation trade वो चेंज करेगा। चेंज इसलिए करेगा कि उस कंपनी के पास हो सकता है कि इलेक्ट्रिशियन अगर आप हैं तो इलेक्ट्रिशियन का visa ना हो, प्लम्बर का visa हो, लेकिन इलेक्ट्रिशियन में ही काम कराएगा, एग्रीमेंट भी आपका इलेक्ट्रिशियन का ही रहेगा, लेकिन visa सिर्फ प्लम्बर का रहेगा, उससे कोई दिक्कत होने वाला नहीं रहता है। और ऐसा होता है, मैंने देखा है पर्सनली, मैं सऊदी अरब में भी रहता हूँ, मुझे पता है कि इंजीनियर लोगों का भी visa हमने देखा है, कारपेंटर का, डोर कारपेंटर का या किसी दूसरे चीज़ का, हेल्पर का भी मैंने देखा है। तो इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। लेकिन मेरे हिसाब से अगर आपका जब interview hota hai तो interview hone के बाद आपको इंतज़ार करना चाहिए। ऑफिस वाला जब भी बोले कि medical कराओ तो पूछ ले कि भाई mofa number कब तक आएगा हमारा, या हम सेम ट्रेड का medical कराएं या इसमें कोई चेंज होगा, क्योंकि होता रहता है चेंज, कंपनी वाला बोलता है। जब ऑफिस वाला बोले तो वो आप व्हाट्सअप पर रखें, क्योंकि आप बाद में अगर कोई गलती होता है तो आप उससे दिखा सके कि आपने खुद बोला था, समझ के बात को। लेकिन मेरे हिसाब से आपको इंतजार करना चाहिए mofa नंबर तक का। और mofa नंबर कब आता है? अगर कंपनी के पास अर्जेंट में काम है तो तुरंत आपको mofa नंबर दे देगा, दूसरे दूसरे दिन mofa नंबर दे देगा, तीसरे दिन mofa नंबर दे देगा। बहुत बार होता है दस दिन एक महीना भी लगा सकता है। चीज़ visa कितने दिनों के बाद लगता है? अगर आपका mofa नंबर लग जाता है, medical हो जाता है, तो visa आपको एक हफ्ते के अंदर भी लग सकता है। अगर सारे चीज़ हो गया है, mofa भी आ गया है, medical भी हो गया और visa में डिले हो रहा है, तो समझ लीजिएगा कि ऑफिस वाला कुछ गड़बड़ किया इसमें, या ऑफिस वाला डिले कर रहा है, या प्रॉपर डॉक्यूमेंट जो होता है, प्रॉपर डॉक्यूमेंट अभी कंपनी वाला की तरफ से नहीं आया है, या ऑफिस वाले ने पूरा पूरा डॉक्यूमेंट बना करके एम्बेसी में सबमिट नहीं किया है, ये हो सकता है। लेकिन जनरली अगर mofa नंबर हो आ जाए, medical हो जाए, तो सात आठ दिन के अंदर आपका visa स्टैंपिंग हो जाना चाहिए और हो जाता है। कभी-कभी डिले होता है तो उसके वजह होता है कि प्रॉपर तरीके से डॉक्यूमेंट जो होता है वो सबमिट नहीं किया गया रहता है, ऑफिस में ही रहता है। जैसे वो लोग एम्बेसी में सबमिट करेंगे आपका visa लग जाएगा। किसी भी तरह का अगर डाउट है आपके, आप लोग कमेंट कीजिएगा, हम रिप्लाई करने का पूरा कोशिश करेंगे। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, जितना हो सके आप लोग हेल्प कीजिए। Thank you so much for watching my video.